नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में। मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। हरियाणा और jammu kashmir की 90 विधानसभा सीटों पर वोटों की गिनती जारी है। पार्टियों के भाग्य का फैसला आज हो जाएगा। वहीं jammu kashmir में अब तक के रुझानों में नेशनल कॉन्फ्रेंस और congress गठबंधन ने बहुमत का आंकड़ा छू लिया है। ये गठबंधन अभी 50 सीटों पर आगे चल रहा है। वहीं बीजेपी 26 सीटों पर बढ़त बनाए हुए है। महबूबा मुफ्ती की पीडीपी 5 सीटों पर ही आगे चल रही है, तो वहीं निर्दलीय और छोटी पार्टियां 9 सीटों पर आगे हैं। अब तक के रुझानों में बीजेपी को jammu में ही बढ़त मिलती दिख रही है। jammu रीजन की 43 सीटों में से बीजेपी 26 पर आगे है, जबकि kashmir घाटी में बीजेपी एक भी सीट पर आगे नहीं है। बता दें कि 2014 के विधानसभा चुनाव में भी बीजेपी ने अपनी सभी 25 सीटें jammu में ही जीती थी। kashmir में उसे एक भी सीट नहीं मिली थी। jammu kashmir में अपना पहला मुख्यमंत्री बनाने के लिए बीजेपी को अकेले jammu में ही कम से कम 30 से 35 सीटें जीतना जरूरी था, जबकि घाटी में भी उसे अच्छा प्रदर्शन करना था। हालांकि ऐसा होता दिख नहीं रहा है। ऐसे में सवाल उठता है कि अनुच्छेद 370 हटाने के फैसले और नया कश्मीर का वादा करने वाली बीजेपी को चुनावी फायदा क्यों नहीं मिला। बता दें, अगस्त 2019 में केंद्र सरकार ने अनुच्छेद 370 को निरस्त कर दिया और jammu kashmir का न सिर्फ विशेष राज्य का दर्जा खत्म किया, बल्कि इसे केंद्र शासित प्रदेश भी बना दिया। इतना ही नहीं, मोदी सरकार ने विकास, नौकरियां और सुरक्षा के नाम पर नया कश्मीर का वादा रखा। हालांकि अनुच्छेद 370 हटाने से लोगों को जो नुकसान हुआ, उसकी भरपाई करने की कोशिशें बहुत कम हुई। इसलिए ऐसा माना जाता है कि अब सिर्फ kashmir ही नहीं बल्कि jammu की भी एक बड़ी आबादी 370 हटाने के खिलाफ है। लोगों ने ऐसा महसूस किया कि अभिव्यक्ति की आजादी को दबाया जा रहा है। यह आम धारणा बनाई गई कि असहमति को दबाने के लिए डराया जा रहा है। इस कारण kashmir घाटी में बीजेपी वैसी नहीं उभर पाई जैसी उसे उम्मीद थी, जिसका खामियाजा अब बीजेपी को चुनाव में उठाना पड़ रहा है। इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.